जगदीप धनखड़ ने आज राष्ट्रपति भवन में उपराष्ट्रपति पद की शपथ ली। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल ने निकाली तिरंगा यात्रा। देश भर में मनाया जा रहा है भाई बहन के स्नेह का पर्व रक्षाबंधन। और प्रदेश के कई जगहों पर लगातार हो रही बारिश के कारण जनजीवन प्रभावित। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं रेहाना। आप सभी को रक्षाबंधन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। अब समाचार विस्तार से। नवनिर्वाचित उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आज दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में उपराष्ट्रपति पद की शपथ ली। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें उपराष्ट्रपति पद की शपथ दिलाई। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति भी होते हैं। उपराष्ट्रपति श्री धनखड़ देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति बने।
धनखड़
ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि
ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि
मैं विधि द्वारा स्थापित
मैं विधि द्वारा स्थापित
भारत के संविधान के प्रति
भारत के संविधान के प्रति
सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा
सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा
तथा जिस पद को
तथा जिस पद को
मैं ग्रहण करने वाला हूँ
मैं ग्रहण करने वाला हूँ
उसके कर्तव्य का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
उपराष्ट्रपति पद के लिए हुए चुनाव में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के उम्मीदवार श्री धनखड़ ने विपक्ष की उम्मीदवार श्रीमती मार्गरेट अल्वा को 346 मतों के बड़े अंतर से हराया। 6 अगस्त को हुए चुनाव में श्री धनखड़ को 528 और मार्गरेट अल्वा को एक मत मिले थे। आजादी का अमृत महोत्सव के तहत आज रायपुर में भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल और वन विभाग ने मैराथन प्रतियोगिता और तिरंगा यात्रा का आयोजन किया। कार्यक्रम के दौरान लोगों को तिरंगा के महत्व के बारे में जानकारी दी गई। ऊर्जा पार्क से शुरू होकर यह मैराथन वीआईपी रोड तक निकाली गई।
भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल के महानिरीक्षक संजीव रैना ने कहा कि लोगों में राष्ट्र प्रेम की भावना जागृत करने के उद्देश्य से यह तिरंगा यात्रा निकाली गई है।
मिलकर के इस तिरंगा यात्रा को आज़ादी के इस अमृत काल अमृत महोत्सव के उत्सव पर हमने आयोजन किया हुआ है, जिसका मुख्य उद्देश्य हमारे प्रदेश के, देश के सभी व्यक्तियों में राष्ट्र प्रेम की भावना का पुनर्संचार करना है। उसी पर्पज से आज हमने सुबह एक मैराथन का आयोजन किया है, जिसमें हमारा ऑलरेडी फ्लैग ऑफ हो चुका है, जिसको हमारे बीच में उपस्थित शालिनी रैना छाबड़ा, हमारी जो सीएफओ महोदय उन्होंने किया। और अब उसके बाद हम ये तिरंगा रैली निकाल रहे हैं, जो यहाँ से आगे जाएगी और अपने हाथों में सभी जवानों ने आप देख रहे हैं तिरंगा लिया हुआ है और इसी तिरंगे की शान के नीचे हम पुनः अपने आप को एक बार इस राष्ट्र की सेवा के लिए समर्पित करते हैं।
मैराथन प्रतियोगिता के विजेताओं को सम्मानित किया गया। वहीं कार्यक्रम के दौरान आईटीबीपी के पाइप बैंड ने अपनी प्रस्तुति से समा बाँध दिया। इसके अलावा इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों ने भी मंत्रमुग्ध करने वाली प्रस्तुति दी। भाई बहन के स्नेह का पर्व रक्षाबंधन आज देश भर में धार्मिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक ट्वीट संदेश के जरिए लोगों को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। वहीं छत्तीसगढ़ के राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेशवासियों को रक्षाबंधन के पावन अवसर पर बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। राज्यपाल ने अपने संदेश में कहा है कि रक्षाबंधन का यह पर्व भाई बहन के पवित्र रिश्ते और को और मजबूत करे तथा सभी प्रदेशवासियों के पारिवारिक जीवन में सुख, शांति और खुशहाली लेकर आए। वहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि यह त्योहार महिलाओं की सुरक्षा, सम्मान, अस्मिता के प्रति हम सभी को जागरूक और प्रतिबद्ध करता है। रक्षाबंधन के इस त्योहार पर पेश है एक रिपोर्ट। रक्षाबंधन के अवसर पर आज प्रदेश की जेलों में बहनों ने अपने भाइयों को राखी बांधी। उधर राजनांदगांव जिले में माओवादी क्षेत्र में तैनात आईटीबीपी और केंद्रीय सुरक्षा बल के जवानों को भाजपा महिला मोर्चा की कार्यकर्ताओं ने रक्षा सूत्र बांधकर उनकी सलामती के लिए प्रार्थना की। भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर रेखा मेश्राम ने कहा कि देश की रक्षा में लगे जवानों को राखी बांधकर उन्होंने भाइयों के दीर्घायु की कामना की।
जिन्होंने अपनी जान को परवाह न करते हुए हमारी सुरक्षा की है तो हमारा भी दायित्व तो बनता है कि हम ऐसे अपने भाइयों का, ऐसी बहनों का, ऐसी बहनों का सम्मान करें जो हमारी सुरक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। यही रक्षाबंधन के दिन आज हम सब बहनें भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा के नेतृत्व में पुलिस लाइन में पीटीएस में हमने अपने भाइयों का और बहनों को सबको रक्षा सूत्र बांधकर उनकी दीर्घायु और लंबी आयु की रक्षा के लिए ईश्वर से प्रार्थना की।
वहीं पुलिस लाइन में निवासरत परिवारों ने भी रक्षाबंधन का पर्व मनाया। इस अवसर पर यहां रहने वाली डॉक्टर तेजमाला देशमुख ने कहा कि वे पिछले 14 वर्षों से इस परंपरा का निर्वहन कर रही हैं और जवानों को रक्षा सूत्र बांधती हैं।
ये रक्षा सूत्र कार्यक्रम हम लोग चौदह साल से मनाते हुए आ रहे हैं और सभी भाइयों को अपन राखी बांधते हैं और सभी उनकी स्वस्थ दीर्घायु की शुभकामना करते हैं और भाजपा नेत्रियाँ, पुलिस परिवार की महिला संगठन की बहनें और सभी संगठन की बहनें हर साल कार्यक्रम में शामिल होती हैं।
प्रदेश के जेलों में भी आज बंदियों को राखी बांधने के लिए उनकी बहनों ने डाक से राखी भेजी है। कुछ बंदियों ने अपने परिजनों से टेलीफोन पर बातचीत भी की। इस बारे में दुर्ग केंद्रीय जेल के अधीक्षक योगेश सिंह छत्री ने बताया कि इस बार रक्षाबंधन पर टेलीफोनिक बातचीत की व्यवस्था की गई है।
इसके लिए हम लोगों ने जो है फ़ोन कॉल की सुविधा जो है बढ़ाई है। इसमें हमने सात सिस्टम नए जो है इसके लिए किए, इंस्टॉल किए हैं। साथ ही महिला बंदियों के लिए उनके भाइयों को राखियाँ जो है महिला बंदियों द्वारा बनाई गई राखियाँ जेल प्रशासन द्वारा डाक के माध्यम से भिजवाई गई है।
इसी तरह रायपुर सेंट्रल के साथ ही अन्य जेलों में भी बंदियों के लिए उनकी बहनों ने डाक से राखियाँ भेजी है। वहीं कुछ बहनें भी भाइयों के लिए राखी लेकर पहुँची थी। प्रदेश में राखी का त्योहार हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। आज बहनों ने भाइयों को राखी बांधकर उनके दीर्घायु की कामना की।
बंधन का त्यौहार है और हमारे हिंदू धर्म के हिसाब से यह हमारे हिंदू धर्म में बहुत बड़ा त्यौहार है। इसे हमारे धर्म में बहुत अच्छे से मनाया जाता है और बहनें अपने भाइयों की मंगल कामना करते हुए रक्षा सूत्र बांधती हैं और भाई अपनी बहनों को वचन देते हैं कि वो हर तरीके से उनकी रक्षा करेंगे, सुख में दुख में हर समय उनके साथ खड़े रहेंगे और ये त्यौहार बहुत खुशी से मनाया जाता है, बहुत अच्छे से मनाया जाता है।
रक्षाबंधन हमारे हिंदू सांस्कृतिक का बहुत महत्वपूर्ण त्यौहार है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की मंगल कामना करके रक्षा सूत्र बांधती हैं एवं भाई अपने बहनों की रक्षा का वचन देते हैं।
घर से दूर रहने वाले भाइयों के लिए राखी भेजने की व्यवस्था डाक विभाग की ओर से की गई है। बहनों ने प्रदेशवासियों को भाई बहन के स्नेह और विश्वास के पर्व रक्षाबंधन की बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। रक्षाबंधन हमारी संस्कृति से जुड़ा महत्वपूर्ण त्योहार है, जो भाई बहन के पवित्र रिश्ते को और मजबूत बनाता है। इस दिन बहनें मंगल कामना करते हुए अपने भाइयों को रक्षा सूत्र बांधती हैं और भाई उनकी रक्षा का वचन देते हैं। रक्षाबंधन के मौके पर जिस तरह से बहनें भाइयों की कलाइयों पर राखी बांधकर उसकी लंबी उम्र की कामना करती है, उसी तरह भिलाई स्थित एक निजी महाविद्यालय के प्राध्यापकों ने पेड़ों को राखी बांधकर पर्यावरण संरक्षण का संकल्प लिया। कॉलेज के प्राध्यापक अर्चना झा ने बताया कि वे पेड़ों को रक्षा सूत्र बांधने का कार्य कई सालों से कर रही हैं।
जो हम लोगों ने आज राखी यहाँ पे जो बांधी है, वो राखी जो है अलग प्रकार की है, क्योंकि ये एक हर्बल राखी है, इको फ्रेंडली राखी है, जिसके माध्यम से हम कहना चाहिए कि जो एक आम जो राखी हम बांधते हैं उससे क्या है, एक दिन बांधते हैं और फिर उसको फेंक देते हैं। लेकिन अगर ये राखी जो बांधते हैं, जो कि हम कहेंगे कि जो अनाज से बनी हुई है, विभिन्न प्रकार के बीजों से बनी हुई है, उसके माध्यम से हम लोगों ने ये राखी निर्मित की है और आज हमने इस पेड़ों को बांधा है, जिससे कि इसमें जो है अनाज जो है, यह है जो भी है चिड़िया वगैरह जो इसको खा के हैं अपना अन्न ग्रहण कर सकती है।
इसी तरह जांजगीर चांपा जिले के बहेराडीह गाँव की महिलाओं ने भी वृक्षों को राखी बांधकर पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया। इस अवसर पर छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग की सदस्य शशिकांता राठौर ने कहा कि उन्होंने पेड़ों को बचाने का संकल्प लिया है।
डी की महिलाओं ने आमंत्रित किया है और यहाँ आकर हम सबने वृक्ष को राखी बांधा है और रक्षाबंधन का पावन पुनीत त्यौहार में जो बच्चियाँ हैं, जो लड़कियाँ हैं, बहनें हैं, वो अपने भाइयों की कलाई में राखी बांधकर ये मांगती हैं कि भविष्य में उसका भाई उसकी सुरक्षा करेगा। तो आज हम लोगों ने पेड़ को अपना भाई माना है और भाई मानकर उसको राखी बांधकर हम ये कहते हैं कि भविष्य में पेड़ की कटाई नहीं होगी, क्योंकि वो हमारा भाई है और कटाई नहीं होगी तो शुद्ध ऑक्सीजन हमको मिलेगा और पर्यावरण की सुरक्षा होगी।
बहेराडीह गाँव की महिला स्व सहायता समूह की सदस्य रेवती यादव ने कहा कि प्रकृति सुरक्षित रहे और लोगों को इसका लाभ मिले, इसलिए वे पेड़ों को राखी बांधती हैं।
जो रक्षाबंधन मनाए हवन ओला हमर महिला स्व सहायता समूह के बहनी मन एक अनोखी राखी बनाए हवय साग सब्जी के राखी बनाए हे जेला हमन का करथन गृहिणी मन सब्जी बना के फेंक देथन डंठल ला कोई यूज़ में नहीं लान ओला वेस्टेज चीज़ ला आज बेस्ट बना के मन काम करे हवय। हमारी भाजी के रेसा कमल के डंडी के रेसा केला के रेसा से मन राखी बनाए हवय जे हमर एक छत्तीसगढ़ म पूरा एक ठो नवाचार हे जे अभी राखी तो विभिन्न प्रकार के बनाए है लेकिन इसना अनूठी राखी नहीं बनाए हवय है ना।
राखी त्योहार में महिलाओं के साथ ही स्कूल की छात्राओं ने भी पेड़ों को राखी बांधकर पर्यावरण संरक्षण का संकल्प लिया। प्रदेश के कई जगहों पर लगातार हो रही बारिश के कारण ग्रामीण क्षेत्रों के साथ ही नगरीय निकायों के निचले इलाकों में पानी भरने के कारण लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। रायपुर शहर के समीप स्थित कोल्हान नाले का पानी भी सड़क के ऊपर से बह रहा है, इसलिए लोगों को आने जाने में दिक्कतें हो रही हैं। रायपुर शहर की कुछ बस्तियों में भी लोगों के घरों में पानी जाने के कारण उन्हें काफी परेशानी हो रही है। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी से लेकर तटीय ओडिशा तक सक्रिय अवदाब के असर से छत्तीसगढ़ में बारिश के आसार बने हुए हैं। साथ ही ऊपरी हवा में चक्रवात और द्रोणिका का असर भी है।
उधर तेज बारिश के बाद महानदी का जलस्तर बढ़ गया है। जांजगीर चांपा के शिवरीनारायण में शबरी सेतु पुल से एक फीट नीचे पानी बह रहा है। महानदी का जलस्तर बढ़ने के बाद आसपास के इलाकों में मुनादी कराई गई है। प्रशासन ने लोगों को सतर्क रहने के लिए कहा है। शिवरीनारायण थाना के टीआई रविंद्र अनंत ने बताया कि महानदी का जलस्तर कल शाम से बढ़ा है। आज़ादी के लिए भारत का शानदार संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। दूरदर्शन समाचार इतिहास की धारा बदलने वालों की झलक रोजाना आपके लिए लेकर आ रहा है। आज की कड़ी में हम स्वतंत्रता सेनानी खुदीराम बोस को याद कर रहे हैं।
आज की कड़ी में हम महान स्वतंत्रता सेनानी खुदीराम बोस को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं, जिन्हें ब्रिटिश सरकार ने 11 अगस्त 1908 को फांसी दी थी। उस समय उनकी उम्र केवल 18 वर्ष थी। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में स्वतंत्रता की वेदी पर प्राण न्यौछावर करने वाले वे सबसे कम आयु के शहीद थे।
खुदीराम बोस का जन्म हुआ था अठारह में पश्चिम बंगाल में मिदनापुर के महोबनी में। 1908 में बोस को ब्रिटिश मैजिस्ट्रेट डगलस किंग्सफोर्ड को मारने की ज़िम्मेदारी दी गई, जो युवा स्वतंत्रता सेनानियों को क्रूर शारीरिक यातनाएँ देने और कठोर सजा सुनाने के लिए कुख्यात था।
20 अप्रैल 1908 को बोस और प्रफुल्ल कुमार चाकी ने यूरोपियन क्लब के सामने किंग्सफोर्ड को ले जा रहा वाहन समझकर एक गाड़ी पर बम फेंका, लेकिन उस गाड़ी में मुजफ्फरपुर अदालत के वरिष्ठ वकील बैरिस्टर प्रिंगले केनेडी की पत्नी और उनकी बेटी सवार थे।
इस हमले की खबर पूरे शहर में फैल गई और दोनों को पकड़ने के लिए कलकत्ता पुलिस को बुलाया गया। खुदीराम बोस को वाइनी रेलवे स्टेशन से पकड़ा गया, जहाँ वो 25 किलोमीटर पैदल चलकर हमले की अगली सुबह पहुँचे थे। प्रफुल्ल कुमार चाकी ने गिरफ़्तार होने के ठीक पहले आत्महत्या कर ली।
जब बोस को पकड़कर मुजफ्फरपुर पुलिस थाने लाया जा रहा था तो भारी भीड़ उनके इर्द गिर्द जमा थी। कई सुनवाइयों के बाद खुदीराम को मौत की सजा सुनाई गई और 11 अगस्त 1908 को उन्हें फांसी दे दी गई।
खुदीराम बोस में देशभक्ति का जज्बा इतना गहरा था कि फांसी के तख्ते पर चढ़ते समय भी उनके होठों पर मुस्कुराहट थी। जब उनके पार्थिव शरीर को निकाल कर ले जाया जा रहा था तो भारी भीड़ रास्ते में दोनों तरफ़ खड़ी थी। लोग फूल बरसा रहे थे, मानो देश की आज़ादी के लिए किए गए सर्वोच्च बलिदान की मौन सराहना कर रहे हों।
और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।